नमस्कार, आपका एग्री एडवाइज में एक बार फिर से स्वागत है। उत्तर प्रदेश के किसानों के लिए काफ़ी अच्छी जानकारी है और एक छोटी सी जानकारी जो आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगी। दोस्तों, ये जानकारी आपके लिए इसलिए फ़ायदेमंद है क्योंकि इस समय गेहूं की बुआई चल रही है और गेहूं की बुआई के समय हमको बीज खरीदना होता है। ऐसे में यदि हम मार्केट से बीज खरीदते हैं तो काफ़ी महंगा बीज मिलता है और इसके साथ साथ गुणवत्ता भी कभी-कभी सही नहीं निकलती है, यानी हम कभी-कभी ठगी के शिकार भी हो जाते हैं। foundation seeds और certified seeds यदि हम खरीदते हैं तो कभी-कभी उनकी गुणवत्ता सही से नहीं मिल पाती है और काफ़ी महंगे हमको बीज भी मिलते हैं। आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं चार गेहूं की ऐसी वैरायटियां हैं जिनको आप आधे दामों पर प्राप्त कर सकते हैं। फाउंडेशन और certified seeds ये आपको मिलेंगे। इसके लिए आपको कौन सी प्रक्रिया करनी पड़ेगी और कौन-कौन सी वैरायटी के आपको सीड्स मिलेंगे, पूरी डिटेल से जानकारी दोस्तों हम बताने जा रहे हैं। ये दोस्तों जानकारी खासतौर से उत्तर प्रदेश के किसानों के लिए इसलिए है क्योंकि हो सकता है कि आप अन्य प्रदेश में रहते हों और अन्य राज्यों में ऐसी सुविधाएं हों, लेकिन हमने उत्तर प्रदेश के किसानों के लिए जानकारी इसलिए लेकर आए हैं क्योंकि यहाँ के किसानों की जानकारी हमारे पास उपलब्ध है, क्योंकि हम भी उत्तर प्रदेश के ही रहने वाले हैं। तो जो गेहूं की चार वैरायटियां हैं ये हैं एच डी उनतीस सड़सठ, जो उत्तर प्रदेश के किसानों के बीच काफ़ी फेमस प्रजाति है और काफ़ी किसान भाई इसकी बुआई करना पसंद करते हैं। ये आपको certified seeds मिलेगा, अट्ठाईस सौ रुपये प्रति कुंतल आपको सीड्स मिलेगा। लेकिन छूट कैसे मिलेगी, कैसे आप इस पे बचत कर पाएंगे, ये भी हम बाद में आपको बताएंगे। दूसरी प्रजाति है pbw 621, इसका foundation seeds मिल जाएगा। ये भी काफ़ी अच्छी प्रजाति है और जो किसान भाई भूसा भी तैयार करते हैं उनके लिए एक किस्म जो है काफ़ी और भी बढ़िया हो जाती है। तीसरी प्रजाति है एच डी तीस छियासी, ये भी आपको फाउंडेशन सीड से मिलेगा और ये भी उत्तर प्रदेश के किसान भाई बुआई करना काफ़ी पसंद करते हैं। चौथी प्रजाति है pbw 88, इसका certified seeds मिलेगा और ये भी बढ़िया उत्पादन देने वाली किस्म है। तो दोस्तों एच डी उनतीस सड़सठ इसका certified seeds मिलेगा, pbw 88 इसका certified seeds मिलेगा, एच डी तीस छियासी इसका foundation seeds मिलेगा और pbw 621 इसका भी आपको foundation seeds मिलेगा। अब चाहे आप certified seeds बुआई करें या फाउंडेशन, अपने अनुसार चार वैरायटियों में से एक वैरायटी का चयन कर सकते हैं और इस बीज को खरीद करके आप बुआई कर सकते हैं। सबसे बड़ा दोस्तों फ़ायदा यहाँ पर निकल आता है कि जब आप इन बीजों को खरीदते हैं तो आपको 50 से 60% तक बाद में अनुदान भी मिल जाता है, जिससे बीज की प्राइस आधी रह जाती है। यानी यदि आप अट्ठाईस सौ रुपये में बीज ये खरीद कर लाते हैं तो बाद में 50% भी यदि आपको छूट मिल जाती है तो चौदह सौ रुपये ही प्रति कुंतल के हिसाब से आपको बीज की कीमत लगेगी, जिससे ये काफ़ी सस्ता बीज आपको पड़ जाएगा। यदि आप इन बीजों की बुआई करना चाहते हैं तो उचित समय चल रहा है और यदि आप तीन से चार सिंचाइयाँ कर लेते हैं तो आपको 20 से 25 कुंतल तक ये वैरायटियाँ उत्पादन दे देती हैं। इसके साथ साथ ही ये सभी की सभी वैरायटियाँ ऐसी हैं जिसमें भूरा और पीला रतुआ जैसे रोग भी नहीं लगते हैं और मार्केट में अच्छी पकड़ भी इन प्रजातियों के है क्योंकि इनकी रोटियां काफ़ी अच्छी बनती हैं और काफ़ी किसान भाई इसकी बुआई करना भी पसंद करते हैं। अब दोस्तों इसकी आप बीज को प्राप्त कैसे करेंगे और छूट आपको कैसे मिलेगी, यानी आपको 1400 रुपये में बीज मिलेगा कैसे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको ध्यान दिला दें, जो आपके क्षेत्र में राजकीय बीज भंडार होते हैं जो जिला स्तर पर और ब्लॉक स्तर पर आपको मिल जाएंगे, वहाँ जाना पड़ेगा आपको और वहीं से आपको ये सीड्स मिल पाएंगे। लेकिन जाने के पहले आपको कुछ डॉक्यूमेंट भी ले जाना पड़ेगा, तभी आप छूट का लाभ ले पाएंगे, नहीं तो आपको ना तो बीज मिलेगा और ना तो आपको छूट ही मिलेगी। जब आप इस बीज को लेना जा लेना चाहें तो उसके साथ आपको एक आधार कार्ड की फ़ोटो प्रति ले जानी पड़ेगी। इसके साथ साथ बैंक पासबुक की फ़ोटो प्रति ले जानी पड़ेगी। ध्यान रखना है बैंक बैंक पासबुक की फ़ोटो प्रति आप उसी के लगाएं जिस पर आपका किसान सम्मान निधि का पैसा आ रहा है, यानी वहां पर जो ऑलरेडी पहले से रजिस्टर्ड आपका अकाउंट है वही ले जाएं। मोबाइल नंबर भी आपको वही लगाना है जो पहले से रजिस्टर्ड है। इसके साथ साथ जो चौथी ज़रूरी चीज़ है वो भी आपको ले जाना है, नहीं तो यदि आप इस चीज़ को नहीं लगाएंगे तो आपको छूट का लाभ नहीं मिल पाएगा। ऐसे तो दुकानदार या जो बीज भंडार वाले हैं वो भी सीड्स खरीद करके और सीधे बिक्री कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको खतौनी या इंतखाब भी लेकर जाना पड़ेगा। जो चीज़ आपके पास हो वो लेकर जाइए, उसकी फ़ोटोकॉपी भी आपको आवश्यकता पड़ेगी। वहाँ पर एक आपको फार्म मिलेगा और उस फार्म पर पूरी आपको डिटेल भरनी है और साथ में ये डॉक्यूमेंट आप नत्थी करके जमा कर दीजिए। जमा करने के तुरंत बाद आपको ये सीड्स मिल जाएंगे और उसके एक दो महीने बाद आपको इस पर जो है 50 से 60% तक अनुदान भी वापस मिल जाएगा। तो इस तरह से आप अच्छी क्वालिटी, अच्छी गुणवत्ता वाले सीड्स भी मिल पाएंगे और आपका पैसा भी बच जाएगा, यानी आधे रेट में आपको सीड्स भी मिल जाएंगे। तो एक अच्छा तरीका है, सरकार द्वारा अनुदान भी दिया जा रहा है, तो इधर उधर तलाशने से अच्छा है कि इन किस्मों में से किसी एक वैरायटी को या दो वैरायटी को जो चाहें आप उसका चयन कर सकते हैं, बुआई करके लाभ ले सकते हैं। तो एक छोटी सी जानकारी थी जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगी, इसलिए दोस्तों तत्काल आप जाइए और दूसरे भाइयों तक शेयर भी वीडियो कर दीजिए जिससे उनको भी जानकारी मिले।